C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय दस, क्षेत्रमिति। पृष्ठ दो सौ छब्बीस, दस दशमलव दो दशमलव दो, Sam Aakrutiyon का परिमाप। आइए इस उदाहरण को देखते हैं। विश्वामित्र एक मीटर भुजा वाले वर्गाकार चित्र के चारों ओर एक रंगीन टेप लगाना चाहता है, जैसा कि आकृति दस दशमलव पाँच में दिखाया गया है। उसे कितनी लंबी रंगीन टेप की आवश्यकता होगी? चूँकि विश्वामित्र वर्गाकार चित्र के चारों ओर रंगीन टेप लगाना चाहता है, इसलिए उसे वर्गाकार चित्र के परिमाप को ज्ञात करने की आवश्यकता है। पृष्ठ दो सौ सत्ताईस। इसलिए आवश्यक टेप की लंबाई बराबर वर्गाकार चित्र का परिमाप बराबर एक मीटर जमा एक मीटर जमा एक मीटर जमा एक मीटर बराबर चार मीटर। हम जानते हैं कि Varg की चारों भुजाओं की लंबाई बराबर होती है, इसलिए इसे चार बार जोड़ने के स्थान पर हम Varg की एक भुजा की लंबाई को चार से गुणा कर सकते हैं। इसलिए आवश्यक टेप की लंबाई बराबर चार गुणा एक मीटर बराबर चार मीटर। इस उदाहरण से हम देखते हैं कि Varg का परिमाप बराबर चार गुणा एक भुजा की लंबाई। ऐसे ही कुछ और वर्गों को बनाइए और उनका परिमाप ज्ञात कीजिए। अब हम चार सेंटीमीटर भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज आकृति दस दशमलव छह को देखते हैं। क्या हम इसका परिमाप ज्ञात कर सकते हैं? इस समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर चार जमा चार जमा चार सेंटीमीटर। इस समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर कोष्ठकों में चार जमा चार जमा चार सेंटीमीटर बराबर तीन गुणा चार सेंटीमीटर बराबर बारह सेंटीमीटर। इस प्रकार हम देखते हैं कि समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर तीन गुणा एक भुजा की लंबाई। क्या आप बता सकते हैं कि एक Varg तथा एक समबाहु त्रिभुज में क्या समानता है? इन आकृतियों में प्रत्येक भुजा की लंबाई बराबर है तथा प्रत्येक कोण की माप बराबर है। ऐसी सभी आकृतियाँ बंद Sam Aakrutiyan यानी रेगुलर क्लोज्ड फिगर्स कहलाती हैं। इसलिए एक Varg तथा एक समबाहु त्रिभुज समबंद आकृतियाँ हैं।
आपने देखा कि एक Varg का परिमाप बराबर चार गुणा एक भुजा की लंबाई, एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर तीन गुणा एक भुजा की लंबाई। इसी प्रकार एक सम पंचभुज का परिमाप कितना होगा? एक सम पंचभुज में पाँच बराबर भुजाएँ होती हैं, इसलिए एक सम पंचभुज का परिमाप बराबर पाँच गुणा एक भुजा की लंबाई और एक सम षटभुज का परिमाप डैश होगा और एक सम अष्टभुज का परिमाप क्या होगा? पृष्ठ 228। प्रयास कीजिए। अपने चारों ओर ऐसी वस्तुओं का पता लगाइए जो Sam Aakrutiyan हों और उनका परिमाप भी ज्ञात कीजिए। उदाहरण छह, शाइना 70 मीटर भुजा वाले वर्गाकार पार्क के किनारे किनारे यानी चारों ओर तीन चक्कर लगाती है। उनके द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। हल, वर्गाकार पार्क का परिमाप बराबर चार गुणा एक भुजा की लंबाई बराबर चार गुणा सत्तर मीटर बराबर 280 मीटर। एक चक्कर में तय की गई दूरी बराबर 280 मीटर, इसलिए तीन गुणा दो सौ अस्सी मीटर बराबर 840 मीटर। उदाहरण सात, पिंकी 75 मीटर भुजा वाले वर्गाकार मैदान के किनारे किनारे चक्कर लगाती है। बॉब एक आयताकार मैदान जिसकी लंबाई तथा चौड़ाई क्रमशः 160 मीटर और 105 मीटर है के किनारे किनारे चक्कर लगाता है। दोनों में से कौन अधिक और कितनी अधिक दूरी तय करता है? हल, पिंकी द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी बराबर Varg का परिमाप बराबर चार गुणा एक भुजा की लंबाई बराबर चार गुणा पिछहत्तर मीटर बराबर तीन सौ मीटर। बॉब द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी बराबर Aayat का परिमाप बराबर दो गुणा कोष्ठकों में लंबाई जमा चौड़ाई बराबर दो गुणा एक सौ साठ मीटर जमा एक सौ पाँच मीटर बराबर दो गुणा दो सौ पैंसठ मीटर बराबर पाँच सौ तीस मीटर। तय की गई दूरियों में अंतर बराबर 530 मीटर घटा 300 मीटर बराबर 230 मीटर। अतः बॉब अधिक दूरी तय करता है और यह दूरी 230 मीटर अधिक है। उदाहरण आठ, एक सम पंचभुज का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई तीन सेंटीमीटर है। हल, इस सम पंचभुज में पाँच भुजाएँ हैं जिसमें प्रत्येक भुजा की लंबाई तीन सेंटीमीटर है। सम पंचभुज का परिमाप बराबर पाँच गुणा तीन सेंटीमीटर बराबर पंद्रह सेंटीमीटर।
उदाहरण नौ, एक सम षट्भुज का परिमाप 18 सेंटीमीटर है। इसकी एक भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। हल, परिमाप बराबर 18 सेंटीमीटर। एक सम षट्भुज में छह बराबर भुजाएँ होती हैं, इसलिए एक भुजा की लंबाई ज्ञात करने के लिए हम परिमाप को छह से भाग दे सकते हैं। सम षट्भुज की एक भुजा की लंबाई बराबर 18 सेंटीमीटर भाग 6 बराबर 3 सेंटीमीटर। अतः सम षट्भुज की प्रत्येक भुजा की लंबाई 3 सेंटीमीटर है। अब हम कुछ ऐसे प्रश्नों को हल करेंगे जो कि अभी तक प्राप्त की गई जानकारी पर आधारित हैं। पृष्ठ दो सौ उनतीस, प्रश्नावली दस दशमलव एक। एक, नीचे दी हुई आकृतियों का परिमाप ज्ञात कीजिए। यहाँ छह अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं। दो, चालीस सेंटीमीटर लंबाई और 10 सेंटीमीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार बॉक्स के ढक्कन को चारों ओर से पूरी तरह एक टेप द्वारा बंद कर दिया जाता है। आवश्यक टेप की लंबाई ज्ञात कीजिए। तीन, एक मेज की ऊपरी सतह की विमाएँ दो मीटर 25 सेंटीमीटर और एक मीटर 50 सेंटीमीटर हैं। मेज की ऊपरी सतह का परिमाप ज्ञात कीजिए। चार, बत्तीस सेंटीमीटर लंबाई और 21 सेंटीमीटर चौड़ाई वाले एक फोटो को लकड़ी की पट्टी से फ्रेम करना है। आवश्यक लकड़ी की पट्टी की लंबाई ज्ञात कीजिए। पाँच, एक आयताकार भूखंड की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः 0.7 किलोमीटर और 0.5 किलोमीटर है। इसके चारों ओर एक तार से चार पंक्तियों में बाड़ लगाई जानी है। आवश्यक तार की लंबाई ज्ञात कीजिए। पृष्ठ 230। छह, निम्न आकृतियों में प्रत्येक का परिमाप ज्ञात कीजिए। ए, एक त्रिभुज जिसकी भुजाएँ 3 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर तथा 5 सेंटीमीटर हैं। बी, एक समबाहु त्रिभुज जिसकी एक भुजा की लंबाई 9 सेंटीमीटर है। सी, एक समद्विबाहु त्रिभुज जिसकी प्रत्येक समान भुजा 8 सेंटीमीटर की हो तथा तीसरी भुजा 6 सेंटीमीटर हो। सात, एक त्रिभुज का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसकी भुजाएँ 10 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर तथा 15 सेंटीमीटर हैं। आठ, एक समषट्भुज का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसकी प्रत्येक भुजा की माप 8 मीटर है। नौ, एक Varg की भुजा ज्ञात कीजिए जिसका परिमाप 20 मीटर है।
दस। एक सम पंचभुज का परिमाप 100 सेंटीमीटर है। प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। ग्यारह। एक धागे का टुकड़ा 30 सेंटीमीटर लंबाई का है। प्रत्येक भुजा की लंबाई क्या होगी यदि धागे से बनाया जाता है? ए, एक वर्ग, बी, एक समबाहु त्रिभुज, सी, एक समषटभुज। बारह। एक त्रिभुज की दो भुजाएँ 12 सेंटीमीटर तथा 14 सेंटीमीटर हैं। इस त्रिभुज का परिमाप 36 सेंटीमीटर है। इसकी तीसरी भुजा की लंबाई क्या होगी? तेरह। 250 मीटर भुजा वाले वर्गाकार बगीचे के चारों ओर बाड़ लगाने का व्यय 20 रुपए प्रति मीटर की दर से ज्ञात कीजिए। चौदह। एक आयताकार बगीचा जिसकी लंबाई 175 मीटर तथा चौड़ाई 125 मीटर है, के चारों ओर 12 रुपए प्रति मीटर की दर से बाड़ लगाने का व्यय ज्ञात कीजिए। पंद्रह। स्वीटी पिछहत्तर मीटर भुजा वाले वर्ग के चारों ओर दौड़ती है और बुलबुल 60 मीटर लंबाई और 45 मीटर चौड़ाई वाले Aayat के चारों ओर दौड़ती है। कौन कम दूरी तय करती है? सोलह। निम्न प्रत्येक आकृति का परिमाप ज्ञात कीजिए। आप उत्तर से क्या निष्कर्ष निकालते हैं? यहाँ चार आकृतियाँ दी गई हैं। पृष्ठ 231 सत्रह। अवनीत नौ वर्गाकार टाइल खरीदता है, जिसकी प्रत्येक भुजा आधा मीटर है, और वह इन टाइलों को एक वर्ग के रूप में रखता है। ए, नए वर्ग का परिमाप क्या है? आकृति दस दशमलव सात ए। बी, शरी को उसके द्वारा टाइलों को रखने की व्यवस्था पसंद नहीं आती है। वह इन टाइलों को एक क्रॉस के रूप में रखवाती है। इस व्यवस्था का परिमाप कितना होगा? आकृति दस दशमलव सात बी। सी, किसका परिमाप अधिक है? डी, अवनीत सोचता है, क्या कोई ऐसा भी तरीका है जिससे इनसे भी बड़ा परिमाप प्राप्त किया जा सकता हो? क्या आप ऐसा करने का कोई सुझाव दे सकते हैं? टाइलें किनारों से आपस में मिली हुई हों और वे टूटी न हों। दस दशमलव तीन, Kshetraphal. नीचे दी गई बंद आकृतियों को देखिए। आकृति दस दशमलव आठ। ये सभी आकृतियाँ तल में कुछ क्षेत्र को घेरती हैं। क्या आप बता सकते हैं कि इनमें से कौन सी आकृति ज़्यादा क्षेत्र घेरती है?
बंद आकृतियों द्वारा घेरे गए तल के परिमाण को उसका Kshetraphal कहते हैं। इसलिए क्या आप बता सकते हैं कि ऊपर दी गई आकृतियों में किसका Kshetraphal अधिक है? पृष्ठ 232। अब हम नीचे दी गई आकृतियों को देखते हैं। इनमें से किस आकृति का Kshetraphal अधिक है? इन आकृतियों को देखने मात्र से यह बता पाना बहुत ही मुश्किल है। इसलिए आप क्या करते हैं? इन्हें एक वर्गांकित पेपर या ग्राफ पेपर पर रखिए, जहां पर प्रत्येक वर्ग की माप एक सेंटीमीटर गुणा एक सेंटीमीटर हो। इन आकृतियों की बाहरी सीमा अर्थात बाहरी रूपरेखा खींचिए। इस आकृति के द्वारा घेरे गए वर्गों को देखिए। आप देखेंगे कि उनमें कुछ पूरे वर्ग, कुछ आधे वर्ग, कुछ आधे से कम तथा कुछ आधे से अधिक वर्ग घिरे हुए हैं। आकृति द्वारा घेरे गए आवश्यक सेंटीमीटर वर्ग की संख्या ही उसका Kshetraphal है। परंतु यहाँ एक समस्या है। आप जिस भी किसी आकृति का Kshetraphal मापना या जानना चाहते हैं, वर्ग हमेशा उसे पूर्णतया नहीं ढकते हैं। हम इस समस्या का समाधान एक परिपाटी को अपनाकर कर सकते हैं। एक पूरे वर्ग के Kshetraphal को हम एक वर्ग इकाई यानी मात्रक लेते हैं। यदि ये वर्ग एक वर्ग सेंटीमीटर के हैं, तब एक पूरे वर्ग का Kshetraphal एक वर्ग सेंटीमीटर होगा। जिन वर्गों का आधे से कम भाग आकृति से घिरा है, उन पर ध्यान मत दीजिए, अर्थात उन्हें छोड़ दीजिए। यदि किसी वर्ग का आधे से अधिक भाग आकृति से घिरा है, तो ऐसे वर्ग को हम एक पूरा वर्ग ही गिनते हैं। यदि किसी वर्ग का ठीक-ठीक आधा भाग गिनती में आता है, तो ऐसे वर्ग के Kshetraphal को आधा वर्ग इकाई लेते हैं। इस परिपाटी से इच्छित Kshetraphal का अनुमान अच्छी तरह लगाया जा सकता है। उदाहरण 10। आकृति 10.10 में दिखाए आकार का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। हल, यह आकार यानी आकृति रेखाखंडों से मिलकर बना है। यह आकृति केवल पूरे वर्गों तथा आधे से घिरी हुई है। यह हमारे कार्य को और भी आसान बनाता है। कैसे? एक, पूरे घिरे हुए वर्गों की संख्या बराबर तीन। दो, आधे घिरे हुए वर्गों की संख्या बराबर तीन। पूरे वर्गों द्वारा घिरा हुआ Kshetraphal बराबर तीन गुणा एक वर्ग इकाई बराबर तीन वर्ग इकाई। पृष्ठ 233।
आधे वर्गों द्वारा घिरा यानी ढका हुआ Kshetraphal बराबर तीन गुणा आधा वर्ग इकाई बराबर डेढ़ वर्ग इकाई, अतः कुल Kshetraphal बराबर साढ़े चार वर्ग इकाई। उदाहरण ग्यारह। वर्गों को गिनकर आकृति दस दशमलव नौ बी का अनुमानित Kshetraphal ज्ञात कीजिए। यहाँ एक सारणी दी गई है। घिरे हुए वर्ग, संख्या, अनुमानित Kshetraphal, वर्ग इकाई। एक, पूरे घिरे हुए वर्ग, ग्यारह ग्यारह। दो, आधे घिरे हुए वर्ग, तीन तीन गुणा आधा। तीन, आधे से अधिक घिरे हुए वर्ग, सात सात। चार, आधे से कम घिरे हुए वर्ग, पाँच, शून्य। कुल Kshetraphal बराबर ग्यारह जमा तीन गुणा आधा जमा सात बराबर साढ़े उन्नीस वर्ग इकाई। हल, ग्राफ पेपर पर इस आकृति की बाहरी रूपरेखा खींचिए। वर्ग इस आकृति को कैसे घेरते हैं? आकृति दस दशमलव ग्यारह। उदाहरण बारह। वर्गों को गिनकर आकृति दस दशमलव नौ एक का अनुमानित Kshetraphal ज्ञात कीजिए। हल, एक ग्राफ पेपर पर इस आकृति की बाहरी रूपरेखा खींचिए। वर्ग इस आकृति को कैसे घेरते हैं? आकृति दस दशमलव बारह। घिरे हुए वर्ग, संख्या, अनुमानित Kshetraphal, वर्ग इकाई। एक, पूरे घिरे हुए वर्ग, एक एक। दो, आधे घिरे हुए वर्ग, डैश डैश। तीन, आधे से अधिक घिरे हुए वर्ग, सात सात। चार, आधे से कम घिरे हुए वर्ग, नौ, शून्य। कुल Kshetraphal बराबर एक जमा सात बराबर आठ वर्ग इकाई। पृष्ठ दो सौ चौंतीस। प्रयास कीजिए। एक, ग्राफ पेपर पर कोई एक वृत्त खींचिए। इस वृत्त में उपस्थित वर्गों की संख्या को गिनकर वृत्ताकार क्षेत्र का अनुमानित Kshetraphal ज्ञात कीजिए। दो, ग्राफ पेपर पर पत्तियों, फूल की पंखुड़ियों तथा ऐसे ही अन्य वस्तुओं को छायांकित कीजिए और उनका Kshetraphal ज्ञात कीजिए। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.